जैसे कि प्रतिनिधि का लड़ने का क्षमता नहीं है तो ऐसा प्रतिनिधि बनना भी गलत है। क्योंकि प्रतिनिधि पद ऐसा है कि समाज का सेवा करने का है, न कि लूटने के लिए नहीं बनाया गया है। यही कहेंगे कि समाज का जब सेवा करने के लिए कोई नेता बन रहा है, या समाज को भी सोचना चाहिए कि हम ऐसा प्रतिनिधि बनाए कि हमारे लिए लड़े। जनता में भी कुछ खामियाँ हैं, जिससे ये लोग क्या करते हैं कि कुछ शराब पिलाकर लोग सलाह शराब पर जनता लुभ जाती है, कुछ पैसा पर लुभ जाती है। तो आज जनता अपना सोच नहीं बदलेगी तो वैसा ही समाज का प्रतिनिधि होगा और दुख भोगेगा जीवन भर। जब धरातल पर हम लोग आए हैं तो मानवता के नाम से समाज सेवा ही करना सबसे बड़ा धर्म होता है और वही सबसे बड़ा पूंजी है।
नमस्कार, मैं हूँ सोनू और आप देख रहे हैं Media Darshan अखबार का यूट्यूब चैनल। आज हम आपको एक ऐसे व्यक्ति से परिचय कराने जा रहा हूँ जो कोई परिचय के मोहताज नहीं है। समाज सेवा इनका परम धर्म है। करगहर प्रखंड के कल्याणपुर पंचायत के पैक्स अध्यक्ष हैं। यह चर्चा में तब आए जब जिला के सहकारिता विभाग के डिस्ट्रिक्ट मैनेजर को निगरानी विभाग के द्वारा रंगे हाथों धरवाए थे और इससे पहले भी कई बार घूस लेते अफसरों को भी धरवा चुके हैं और करगहर में भी क्रैक केंद्र प्रभारी को भी रंगे हाथों पकड़वाया गया था, तब इनका नाम चर्चा में आया था। यह अपनी ईमानदारी के बल पर अपने नाम का डंका पूरे प्रखंड ही नहीं जिले में बजा चुके हैं। आज भी अधिकारी इनसे खौफ खाते हैं, इसीलिए इनका काम करने का तरीका अलग है। अपने पंचायत से दो बार पैक्स अध्यक्ष रहे और दोनों बार सर्वाधिक वोटों से जीतकर रिकॉर्ड वोट हासिल किए थे, जो अब तक जिला में नहीं है। और जिला के पहले ऐसे पैक्स अध्यक्ष हैं जो सरकारी रेट दो हजार पैंसठ धान का मूल्य रेट डायरेक्ट किसानों के खाते में जाता है। और यह जिला के नहीं Bihar के इकलौते ऐसे पैक्स अध्यक्ष हैं जो प्रदेश में अधिप्राप्ति का पहला स्थान आता है। और मेरे साथ बात करने के लिए पैक्स अध्यक्ष गोवर्धन सिंह हैं। सबसे पहले आपको मेरे चैनल में समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
जिस समय से हमारे किसान भाई पैक्स अध्यक्ष बनाते हैं और उनके प्रति जो हम लोग का दायित्व है, हम लोग दायित्व पूरा करते हैं। जो सरकारी सिस्टम है, आज 2014 से ही पैक्स अध्यक्ष रहे, दो बार रह चुके हैं, लेकिन जो सरकारी प्रोसेस में किसान का जो राइट दाम रेट आता है, समर्थन मूल्य, वो समर्थन मूल्य देते आए। और पंचायत के जितने भी किसान हैं, हमारे पास ले केंद्र से एक भी ऐसा किसान नहीं है जो कि आज तक फिर कर गए। और उसमें अधिप्राप्ति में कोई अधिकारी हमारे साथ बाधा देता है तो हम लोग का कर्तव्य है कि किसान को हक को दिलवाना। अगर बाधा देता है तो हम निगरानी टीम को बुलाते हैं और निगरानी टीम को बुलाकर अधिकारी के ऊपर कार्रवाई करवाकर उसको रंगे हाथ पकड़वाकर अंदर करवाते हैं जेल।
गोवर्धन जी, लगातार जिस तरह के पैक्स अध्यक्षों पर आरोप लगता है और जिस तरह से कहा जाता है कि पैक्स अध्यक्षों के द्वारा 1850 और 1800 को रेट दिए जाते हैं तमाम प्रखंड के पंचायतों में, तमाम जिले के, यानी तमाम Bihar की भी बात कर लीजिए तो वहां पर जो मूलभूत रेट रहता है, जो सरकारी रेट रहता है, सरकार के द्वारा जो मिलता है वह किसानों को नहीं मिल पाता है। मगर आपके जो पंचायत है वहां पर किसानों को दो में आप बता रहे हैं कि रेट देते हैं, जो सरकारी रेट मिलता है, कैसे दे पाते हैं?
क्योंकि हमारे साथ कोई अधिकारी एक रुपया लेता नहीं है, आज कहीं एक रुपया लगता नहीं है, या या एसएफसी हो या कोऑपरेटिव विभाग हो, सहकारिता विभाग हो या प्रखंड में, कहीं भी एक रुपया देना नहीं पड़ता है। इसलिए हम किसान को अपना हक पूरा, क्योंकि अपने किसान के लिए हक के लिए लड़ाई लड़ते हैं। और पैक्स अध्यक्ष चुपचाप लड़ने का मैंने अब लड़ने का अब वो लोग क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं, लेकिन हमारा अपना जो कर्तव्य है, हम किसान के लिए कुछ भी हो जाए, या हमारे जान पर खतरा भी क्यों ना आए, लेकिन किसान के लिए उनके लिए लड़कर पूरा हक दिलवाने का काम करते हैं।
बहुत से ऐसे पैक्स अध्यक्ष हैं कि लगातार जो आरोप लगाते हैं कि हम लोगों को कमीशन जो है सीधा सीधी तौर पे बांध दिया गया, हम लोग को कमीशन दे देते हैं, इसीलिए हम लोगों के पास पैसा सरकार की जो दो हज़ार पैंसठ का रेट है वो नहीं आ पाता है, इसी की वजह से किसान को हम लोग कहीं ना कहीं 1800 और 1850 का रेट भुगतान करते हैं।
अब वो लोग के बारे में देखिए हम नहीं बतला सकते हैं सर, क्योंकि हम अपना अधिप्राप्ति करते हैं, अपना पंचायत का पहले भी दो दो पंचायत मिलता था, क्योंकि किसान का दो भी पंचायत और एक्स्ट्रा मिलता था, वहाँ पर भी अधिप्राप्ति, जैसे डुमरा पंचायत है, ठोरसन पंचायत है, वहाँ के भी किसान से पूछ लीजिए, जो सरकारी रेट था वह सरकारी रेट दिए हैं। हम केवल अपना जानते हैं और दुनिया क्या करता है क्या नहीं करता है। और एक बात और कहना चाहेंगे कि प्रखंड में भी अपना एक ऑफिस रखे हैं, जो कि पूरा प्रखंड वासियों से ही अनुरोध है कि खाद में अगर कोई अधिकारी अगर दो हज़ार पैंसठ का है, कोई भी डीलरशिप से अगर ले, अगर कहीं दस रुपया बीस रुपया अधिक मांगे चाहे पाँच रुपया, अगर वो हमारे पास फ़ोन करेंगे तो वहाँ हम वहाँ अधिकारी से, कृषि पदाधिकारी, प्रखंड कृषि पदाधिकारी या जिला के कृषि पदाधिकारी से दिलवाने का काम करेंगे। या इंदिरा आवास के लेकर जो वीडियो से जो घूस मांगा जाता है, या जो हम लोग का म्यूटेशन करने में ज़मीन का कहीं भी कोई समस्या है, पूरा प्रखंड वासियों का से हम कह रहे हैं, तो उसका हक दिलवाने का काम करेंगे।
गोवर्धन सिंह समाज सेवा करते हैं और समाज सेवा में एक इनकी अच्छी पकड़ है और करगहर प्रखंड के बहुत चर्चित चेहरा माने जाते हैं और खास तौर पे जो युवा वर्ग के लोग हैं इनके साथ लगातार रहते हैं और दिन रात मेहनत करने वाले ये व्यक्ति हैं। अच्छा, मैं एक बात पूछना चाहता हूं, जब आप वो बता रहे हैं कि थोरसन पंचायत से भी धान की खरीदारी करते हैं, डुमरा पंचायत से भी धान की खरीदारी करते हैं और से सारे जो पैक्स अध्यक्ष हैं, ऐसा उन लोगों को कहते हैं कि हम लोगों के द्वारा केवल अपने ही पंचायत से खरीदारी किया जाता है।
पहले था, इस साल से पहले था कि अदर पंचायत का धान अधिप्राप्ति किया जाएगा, और उससे पहले जो पैक्स नहीं चल रहा था, निलंबित था, तो उस पैक्स का टैग कर दिया जाता था, जो पैक्स पर जो कि हमला हमारे पास टैग किया गया था ठोरसन और डुमरा। तो दोनों पंचायत चलाए हैं, वहाँ का किसान से संतुष्टि नहीं नहीं होगा, जाकर स्वयं पूछ लीजिएगा, अगर एक रुपया भी लिए होंगे तो मैं अपना गुलामी दागने के लिए भी तैयार है, ऐसा बात
सोच लीजिएगा, मैं जाऊँगा पंचायत में, दो हज़ार पैंसठ का किसानों का रेट मिल पाया है नहीं मिल पाया?
नहीं, ऐसा तो बातें नहीं है। कहीं भी किसान से पूछ लीजिए, कहीं भी जवार में पूछ लीजिए, कहीं भी ऐसा शिकायत आएगा तो पैक्स त्यागने पर भी तैयार है।
खर्चा कहाँ से चलता है आपको?
खर्चा क्या, खर्चा ऐसा सिस्टम है, माता पिता देते हैं और हमारा उतना भगवान दिए हैं तो ज़्यादा अगर ज़्यादा धन दौलत बटोरने से क्या है, एक दिन तो सब छोड़कर चल जाना है। जब धरातल पर हम लोग आए हैं तो मानवता के नाम से समाज सेवा ही करना सबसे बड़ा धर्म होता है और वही सबसे बड़ा पूंजी है। है क्या, जब मानव शरीर लिए हैं तो जब नेता का मतलब क्या है, आजकल के नेता लोग होते हैं कि खाली अपना पॉकेट भरने के लिए, कोई विधायक हो या सांसद हो, कोई भी नेता हो, पूरा बिहार का चाहे देश का, खाली अपना ही पॉकेट। लेकिन पहले के नेता था, समा नेता थे जो कि समाज सेवा करने के लिए उतारू थे, अपने पॉकेट भरने के लिए नहीं थे। लेकिन आज का जो समाज है, सब समाज का सोच और नेता का सोच गलत हो गया है।
बहुत से सारे ऐसे पैक्स अध्यक्ष हैं, पैक्स अध्यक्ष जीतते ही बड़ी बड़ी गाड़ियाँ ले लेते हैं, मगर आपके पास कोई गाड़ी नहीं, आप बाइक से ही चलते हैं लगातार।
उसमें भी आनंद होता है, आनंद रहता है। जो सच्चाई पर चलेगा उसका आनंद एक अध्यात्म से अलग रहता है, माने संसारिकता से अलग अध्यात्म में रहता है। एक सच्चाई के रास्ता पर चलिएगा तो आपका अध्यात्म और अंदर का अंतराल सुख में रहेगा। धन दौलत से कोई सुख जीवन में नहीं मिला है, न मिलेगा।
बहुत से सारे ऐसे पैक्स अध्यक्ष हैं जिनकी खरीदारी जो धान का होता है वो केवल कागजों में होता है। किसान से ऑनलाइन कराकर कागज ले लेते हैं, उनके खाते में पैसा को ट्रांजेक्शन कर दिया जाता है और किसान जो जिसके खाते में पैसा जाता है उसको पचास और साठ रुपया देकर और पैसा जो है अपने पास ले लिया जाता है। तो इसके बारे में क्या कहिए?
नहीं, उसके बारे में देखिए हम नहीं बतला सकते।
अच्छा, होता है कि नहीं होता है?
अब दुनिया में क्या हो रहा है सोनू जी, दुनिया क्या है क्या नहीं है सब पता है, दुनियादारी को पता है। तो हमको बोलने से क्यों हम विद्रोह करेंगे? विद्रोह करेंगे चाहे खिलाफ बोलेंगे तो समाज का एगो सोच अलग है। अनेक प्रकार के लोग गलत ढंग के हैं तो गलत सोचेंगे। तो इससे अच्छा है कि जो अपना कर्तव्य है अपना कर्तव्य करना चाहिए मानव को, और जो जिसका जैसा सोच रहेगा वैसा बनेगा।
अच्छा, एक मैं बात आपसे पूछना चाहता हूँ। आप कह रहे हैं कि मैं किसी के बारे में नहीं बता सकता हूँ, मैं सिर्फ अपना काम जानता हूँ। लेकिन लगातार जिस तरह से हम लोग क्षेत्र में भ्रमण करते हैं, लगातार जब किसानों के पास जाते हैं तो अक्सर किसान अपना बात यही बताते हैं कि जो हम लोगों का धान है खरीदा नहीं जाता है। और इस बार आप अपने पंचायत से कितने धान खरीदे?
इस बार उन उनतालीस हज़ार चार सौ अड़तालीस क्विंटल खरीदे हैं।
पैसा सारे किसानों को लगभग पेमेंट हो गया,
उनसठ हज़ार क्या?
किसानों का पैसा पेमेंट हो गया।
टोटल टोटल होल पी जो हाँ राइट दाम से उसी समय कर देते हैं। जैसे ही नंबर से आता है, धान आता है अधिप्राप्ति में, उसी उसी दिन कर देते हैं, चौबीस घंटा के अंदर कर देते हैं। जो सरकारी सिस्टम है उसको फॉलो करते हैं।
काहे आपसे अधिकारी पैसा नहीं लेता है, घूस नहीं लेता है, वजह क्या है कि आप डायरेक्ट लगातार जिस तरह से अधिकारियों को पकड़ा देते हैं, निगरानी विभाग के द्वारा धरवा देते हैं, इसी के डर से तो नहीं
नहीं नहीं, देखिए हर चीज़ है, देखिए जब तक अपना हक के लिए किसान के लिए लड़िएगा नहीं, जिसके जिस उम्मीद से आप बने हैं, जो आपका जनता बनाकर जिस उम्मीद कर कर कुछ जिताई है, प्रतिनिधि बनाई है, तो आपका भी कर्तव्य होता है कि जनता के लिए लड़े। जिस जिस जैसे कि प्रतिनिधि का लड़ने का क्षमता नहीं है, तो ऐसा प्रतिनिधि बनना भी गलत है।
नेतृत्व करना छोड़ देना चाहिए।
करना छोड़ देना चाहिए, क्योंकि प्रतिनिधि पद ऐसा है कि समाज का सेवा करने का है, न कि लूटने के लिए नहीं बनाया गया है। तो यही कहेंगे कि समाज का जब सेवा करने के लिए कोई नेता बन रहा है, या समाज को भी सोचना चाहिए कि हम ऐसा प्रतिनिधि बनाए कि हमारे लिए लड़े। लेकिन जनता में भी कुछ खामियां हैं, जिससे ये लोग क्या करते हैं कि कुछ शराब पिलाकर लोग सलाह शराब पर जनता लुभ जाती है, कुछ पैसा पर लुभ जाती है। तो आज जनता अपना सोच नहीं बदलेगी तो वैसा ही समाज का प्रतिनिधि होगा और दुख भोगेगा जीवन भर। विधायक हो, चाहे सांसद हो, चाहे पैक्स अध्यक्ष हो, चाहे मुखिया हो, चाहे कोई भी प्रतिनिधि हो, जनता को गर्व गर्व करना चाहिए, सोचना चाहिए कि हमारा समाज कैसे सुरक्षित रहेगा, हमको कैसे क्या वोट का महत्व है, अपने वोट का महत्व समझना चाहिए और उसके अनुसार अपना प्रतिनिधि बनाना चाहिए। व्यक्तित्व को समझ कर कौन व्यक्ति वैसा है कि जो समाज को चला सके और मन सुदृढ़ रख सके।
जैसे कि अभी आपने जो कल्याणपुर के पैक्स अध्यक्ष हैं गोवर्धन सिंह, उनसे सुना। मैं बता दूं कि गोवर्धन सिंह अपने कामों की वजह से जाने जाते हैं, काफी सुर्खियों में रहते हैं और काफी ये एक्टिव रहते हैं, चाहे कोई भी मामला हो। ये समाज सुधारक भी हैं, समाज के लिए लगातार काम करते रहते हैं, 24 घंटा रोड पर ही रहते हैं, जहां ढूंढिएगा वहां आपके लिए मिल जाएंगे। मेरा मुख्य उद्देश्य यही है, वीडियो बनाने का मेरा मकसद यही कि मैं दिखाना चाहता था कि अभी भी जो इंसानियत है और अभी भी ईमानदारी है जो बिल्कुल मरा हुआ नहीं है, यहाँ से ईमानदारी है जो गायब नहीं है। अभी भी ऐसे कुछ लोग हैं जो अपनी ईमानदारी और मेहनत के लिए और लोगों को हक दिलाने के लिए लगातार लड़ाई लड़ते हैं। जैसे कि कल्याणपुर पंचायत के गोवर्धन सिंह जो पैक्स अध्यक्ष हैं, ये लड़ रहे हैं, लगातार अपनी कामों के वजह से सुर्खियों में रहते हैं और जो किसान की सहूलियत है, जो धान का रेट है दो हजार पैंसठ, वो किसानों को मूलभूत दिलवाने में कामयाब हो जाते हैं। बाकी तमाम आप ऐसे ही खबर देखने के लिए हमारे साथ बने रहिए। तब तक के लिए दीजिए इजाजत, धन्यवाद।